हेलो दोस्तों दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम साइंस का एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं, परमाणु, अणु, तत्व, यौगिक और मिश्रण। इनके उदाहरण सहित इनकी परिभाषाओं को हम स्पष्ट और अच्छी तरह से समझने वाले हैं। वैसे दोस्तों बुक्स के अंदर आपने इनकी परिभाषाएं देखी होगी, लेकिन आप अच्छी तरह से इनको समझ नहीं पाए होंगे। आज दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद में इससे रिलेटेड कोई भी समस्या आपके मन में नहीं रहने वाली है। तो देखिए दोस्तों, परमाणु कहते किसे हैं। वैसे दोस्तों ये जो परिभाषा आपके सामने लिखी हुई है, हमें रटना नहीं है बल्कि समझना है। दोस्तों परमाणु कहते किसे हैं, तो परमाणु को समझने से पहले आप पदार्थ के बारे में जानिए। हम जो भी अपनी आंखों से देखते हैं चारों ओर, या फिर हम अपनी जो भी ज्ञानेंद्रियाँ, पांच जो ज्ञानेंद्रियाँ होती है, जीभ, आंख, नाक, कान और त्वचा, तो दोस्तों इनके माध्यम से कोई भी वस्तु जिसको हम अनुभव करते हैं या देखते हैं या सूंघते हैं वो पदार्थ कहलाता है। पदार्थ जिसका दूसरा नाम दोस्तों द्रव्य भी होता है, पदार्थ जिसे द्रव्य भी कहते हैं। और प्रत्येक पदार्थ जो एक सूक्ष्मतम कणों से मिलकर बना हुआ होता है। देखिए दोस्तों आपके सामने ये पेन है, ये पेन भी एक पदार्थ है। अब इस पेन को अगर हम तोड़ते जाएं तोड़ते जाएं पत्थर से, तो लास्ट में एक ऐसा कण आएगा, छोटा सा बारीक सा कण, जिसको हम आंखों से देख नहीं पाएंगे। उसको और आगे अगर हम हथौड़े से तोड़े, किसी से भी पत्थर से भी तोड़े, तो वो टूट नहीं पाएगा आगे आगे। तो उस लास्ट वाली जो सीमा वाला जो कण जो बचा है, उस कण को दोस्तों परमाणु कहते हैं। यह परमाणु की वास्तविक परिभाषा है। अब देखिए दोस्तों, ईसा पूर्व लगभग पाँच सौ ईसा पूर्व एक महर्षि कणाद, जिनका नाम आपने सुना होगा, उन्होंने, वो एक दार्शनिक थे और उस टाइम उन्होंने बोल दिया था कि पदार्थ का एक सबसे छोटे से छोटा कण होता है जिसको आगे और विभाजित नहीं किया जा सकता। लेकिन उस टाइम उन्होंने परमाणु नाम नहीं दिया था। उन्होंने कहा कि एक कण होता जरूर है जिसको आगे और विभाजित नहीं किया जा सकता। उसके बाद में दोस्तों लगभग सन अठारह सौ आठ के अंदर जॉन डाल्टन आए और उन्होंने परमाणुवाद, परमाणु का एक सिद्धांत दिया। और उसी समय दोस्तों उन्होंने कहा कि पदार्थ का एक सूक्ष्मतम कण जिसको आगे और विभाजित नहीं किया जा सकता उसको परमाणु कहते हैं। तो वास्तव में दोस्तों अठारह सौ आठ में जॉन डाल्टन ने ही परमाणु सिद्धांत दिया और परमाणु नाम दिया था। अब देखिए दोस्तों परमाणु की परिभाषा क्या बनती है, तो सभी पदार्थ सूक्ष्मतम कणों से मिलकर बने हुए होते हैं। ये दोस्तों हमने आपको बता दिया है कि कोई सा भी पदार्थ उठा के ले लो आप प्रकृति का, वो सूक्ष्मतम कणों से मिलकर बना हुआ होता है, मतलब परमाणु से मिलकर बना हुआ होता है, जिनका स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता है, परमाणु कहते हैं। अब देखिए दोस्तों इस लाइन को आप समझिए कि जो परमाणु होता है ना, पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम कण जिसको परमाणु कहते हैं, वो कभी भी स्वतंत्र अवस्था स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता, अकेला नहीं रह सकता दोस्तों, वो वो साथ में रहता है, अणु बनाकर रहता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, परमाणु की सही परिभाषा यही है कि परमाणु कभी भी स्वतंत्र अस्तित्व में नहीं रह सकता। अगर आप अक्रिय गैसों के बारे में सुनते हो तो दोस्तों अक्रिय गैस हमेशा स्वतंत्र रूप में रहती है। ठीक है दोस्तों, आप आवर्त सारणी के बारे में जब पढ़ोगे आगे क्लास के अंदर इलेवन ट्वेल्थ के अंदर, तब आपको पता लगेगा कि जो अक्रिय गैस होती है वो केवल स्वतंत्र अवस्था में रह सकती है उसके परमाणु। अब देखिए दोस्तों, इनका आकार लगभग दस की घात माइनस दस मीटर परास का होता है। अब इसका मतलब समझिए दोस्तों, जो ये परमाणु होते हैं ना, उसकी त्रिज्या लगभग दस की घात माइनस दस मीटर की होती है। और सामान्यतः हम इसे ऐसे ही बोलते हैं कि परमाणु परमाणु का आकार। और जॉन डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत दिया था, परमाणु के बारे में सबसे पहले बताने वाले यही थे। तो दोस्तों यह बनती है आपके सामने परमाणु की एक परिभाषा और परमाणु के बारे में सामान्य जानकारी। दोस्तों जो परमाणु होते हैं, परमाणु जब मिलते हैं तभी तो अणु बनते हैं और इन्हीं परमाणु से दोस्तों आयन बनते हैं। तो एक तरह से दोस्तों Chemistry का ये बेसिक है और इसको आपको समझना बेहद ज़रूरी है। आप दोस्तों जो मैं एक एक लाइन्स बोल रहा हूँ उन पर गौर करिए। और दोस्तों अगर आप बेसिक अपना अच्छी तरह से मजबूत कर लेते हो ना, तो Chemistry आपके लिए बेहद आसान बन जाएगी, वो आपके लिए Chemistry नहीं रहने वाली है। दोस्तों जब बहुत सारे परमाणु मिल जाते हैं तो एक पदार्थ बनता है। जैसे ये एक पेन है दोस्तों, इसमें असंख्य परमाणु है और इसी से इन्हीं परमाणुओं को हम देख सकते हैं। जब परमाणु का एक ग्रुप बन जाता है, एक पदार्थ बन जाता है, तब हम उसको देख पाते हैं, वरना दोस्तों एक परमाणु को हम नहीं देख सकते। अब देखिए दोस्तों आगे दूसरी परिभाषा आती है आपके सामने, अणु, molecule. अब देखिए molecule किसे कहते हैं? किसी तत्व या यौगिक का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रूप में रह सकता है तथा उस तत्व या यौगिक के सभी गुण होते हैं उसे अणु कहते हैं। अब देखिए दोस्तों इसको आप समझिए, अणु का मतलब क्या होता है कि एक परमाणु नहीं होकर उसके साथ में दो या दो से अधिक परमाणु होना। अब इसमें से दोस्तों इसको समझने से पूर्व देखिए यहाँ पे दो तीन नाम आए हैं, तत्व, यौगिक। तो सबसे पहले दोस्तों हम इनको समझ लेते हैं कि तत्व, यौगिक और ये क्या होते हैं, ताकि इनको अगर हम अच्छी तरह से समझ लेंगे ना तो ये अणु वाली परिभाषा आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। तो देखिए दोस्तों साथ में देखिए आप तत्व है, तत्व जिसे Element भी कहते हैं। और देखिए तत्व कहते किसे आखिर, एक ही प्रकार के परमाणु के समूह को तत्व कहते हैं। अब आप इसे एग्जाम्पल से समझिए। मान लीजिए दोस्तों आपने एक सोने की चेन बनवाई है, ये सोने की चेन है, ब्रासलेट मान लीजिए कुछ भी। अब इसमें क्या होगा, बहुत सारे परमाणु होंगे, क्योंकि सोना भी तो एक पदार्थ है भाई, आप सोने को आंखों से देख सकते हो, इसका मतलब पदार्थ है, और पदार्थ है इसका मतलब ये परमाणु से मिलकर बना हुआ है। तो यहाँ पे जो गोल छोटे छोटे अंडे दिखाई दे रहे हैं ना, ये वास्तव में अंडे नहीं है, ये सोने के परमाणु है, ए यू जिसे गोल्ड कहते हैं, ए यू। तो ए यू के ये देखिए दोस्तों परमाणु है, यहाँ पर जितने भी आपको ये गोले दिखाई दे रहे हैं ना, ये सारे ए यू के परमाणु है, मतलब गोल्ड के, सोने के परमाणु है। तो यहाँ पे कोई दूसरा परमाणु है क्या? नहीं है, नहीं है, इसका मतलब देखिए यही तत्व है। तो यहाँ पे परिभाषा आप समझिए। देखिए दोस्तों एक ही प्रकार के परमाणु के समूह को तत्व कहते हैं। यहाँ पर ये जो पदार्थ है इसमें एक ही प्रकार के परमाणु है सारे, दूसरा कोई नहीं है, इसीलिए दोस्तों इसको तत्व बोल दिया। अब देखिए आगे, किसी तत्व का अणु एक परमाणु या एक से अधिक परमाणु से मिलकर बना हुआ होता है। इसको भी समझिए दोस्तों। देखिए दोस्तों तत्व है, तत्व के अंदर क्या होते हैं, परमाणु, और परमाणु जब मिलते हैं तभी तो क्या बनते हैं दोस्तों, अणु। मान लीजिए ऑक्सीजन है, ये देखिए कोई, ये ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है, तो दो ऑक्सीजन के जब परमाणु मिलते हैं तो दोस्तों क्या बनती है, O two gas, oxygen gas बनती है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ कहने का मतलब क्या है दोस्तों, किसी तत्व का अणु एक परमाणु, एक परमाणु का मतलब क्या है, जो अक्रिय गैसें होती हैं, जो आवर्त सारणी के अंदर अक्रिय गैसें होती है, अठारहवां वर्ग होता है, उसमें जैसे हीलियम, नियोन वगैरह है, ऑर्गन गैस है, तो ये गैसें क्या होती है, ये दूसरी गैसों से क्रिया नहीं करती, इनका जो स्थायी विन्यास होता है। ये दोस्तों अगर आप डेप्थ में समझोगे तो और आगे आपको पढ़ना पड़ेगा, फिलहाल आप नॉर्मली समझ लीजिए। जो अक्रिय गैसें होती है ना, उनका स्थायी विन्यास होता है, मतलब वो किसी से क्रिया नहीं करती। जब क्रिया ही नहीं करती तो वो अणु नहीं बनाएगी। अणु कब बनाएगी, जब उसको स्थायी विन्यास प्राप्त करना होगा तब। ऑक्सीजन अणु क्यों बनाती है, ऑक्सीजन के दो परमाणु मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे जो हीलियम है इनके दो परमाणु नहीं मिलेंगे, दो परमाणु आपस में नहीं मिलने वाले हैं। जैसे नियोन है, इसके भी दोनों परमाणु आपस में नहीं मिलेंगे, साथ में नहीं जुड़ने वाले हैं, क्योंकि ये तो अकेले ही खुश है, और यहाँ पे जो दो ऑक्सीजन है ये पति पत्नी दोनों आपस में मिलकर एक अणु बनाएंगे। ठीक है, तो ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ परिभाषा हम एक एक अच्छी तरह से समझा रहे हैं। वैसे दोस्तों आपको इजी परिभाषाएं यूट्यूब पे बहुत सारी मिल जाएगी, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर हम एक एक शब्द को अच्छी तरह से समझा रहे हैं। हालांकि आपको पहली बार समझने में थोड़ा जोर आ सकता है, कन्फ्यूजन लग सकती है, लेकिन इस वीडियो को बार बार आप समझिए, क्योंकि एक बार अगर आपने ये समझ लिया ना दोस्तों, आगे बहुत सारी चीज़ें आपके लिए आसान बन जाएगी। तो किसी तत्व का अणु, किसी तत्व है, तत्व का अणु क्या होता है, एक परमाणु। एक परमाणु का मतलब आप समझ गए हो कि अक्रिय गैसों से मिलकर बना हुआ हो सकता है या एक से अधिक परमाणुओं से मिलकर बना हुआ हो सकता है। अब अणु का मतलब क्या होता है दोस्तों, जैसे यहाँ गोल्ड है, गोल्ड में आप समझिए, मान लीजिए दो गोले हैं, दो गोले मिलकर एक अणु बनाता है। इसी तरह देखिए दोस्तों बहुत सारे अणु हो गए इसके अंदर, हर दो दो गोलों को जोड़ दीजिए आप तो ये अणु बन गए। देखिए तो इसका मतलब क्या हो गया, एक तत्व है जो बहुत सारे अणुओं का मिलकर बना हुआ होता है। और अणु भी क्या होते हैं दोस्तों, अणु है ना, अणु वो एक अकेला भी हो सकता है, मतलब एक गोला है वो एक अणु हो सकता है। किसके अनुसार, अक्रिय गैसों के अनुसार। ठीक है दोस्तों, या फिर एक से अधिक परमाणुओं का मिलकर बना हुआ होता है। जैसे यहाँ मैंने दो दो गोले लिए हैं तो दो दो परमाणुओं से मिलकर बना हुआ अणु है। तो यह परिभाषा इसकी तत्व की है। तत्व के अंदर क्या होता है दोस्तों, सारे परमाणु है वो सेम होते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप समझिए, गहराई से आपको समझने की जरूरत है।
अब देखिए तत्व के अंदर दोस्तों क्या होता है कि अणु हो सकता है, सेम हो सकते हैं। जैसे ये मैंने एक तत्व पदार्थ लिया है, पदार्थ के अंदर ऑक्सीजन गैस ली है, मान लीजिए ऑक्सीजन गैस। तो ऑक्सीजन गैस में क्या होता है दोस्तों, जो अणु बनते हैं ना ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन के अंदर भी ऑक्सीजन वाले बहुत सारे परमाणु रहेंगे। अब परमाणु रहेंगे तो सारे ऑक्सीजन के परमाणु, इसका मतलब ये शुद्ध ऑक्सीजन है, मतलब तत्व है, और तत्व है लेकिन तत्व के अंदर भी क्या होते हैं, बहुत सारे परमाणु, और परमाणु अकेले तो रह नहीं सकते, वो तो वो अणु बनाएंगे, और अणु बनाएंगे इसका मतलब दो के जोड़े में रहेंगे, क्योंकि ऑक्सीजन जोड़े के रूप में रहती है। तो ऑक्सीजन क्या बनाती है, ओ टू बनाती है। ऑक्सीजन क्या बनाती है दोस्तों, ओ टू। ओ टू का मतलब है दो ऑक्सीजन के परमाणु आपस में साथ में जुड़ेंगे। तो ये देखो ये तत्व के अंदर ओ टू बन गया। लेकिन ऑक्सीजन ओ टू के अलावा दोस्तों ओ थ्री भी बनाती है। ओ थ्री जिसको हम क्या कहते हैं, ओजोन। ओजोन परत होती है ना, तो ओजोन ओ थ्री के रूप में भी होती है। तो यहाँ पर देखिए तीन ऑक्सीजन के अणु जोड़ लीजिए अब, तो यहाँ पे तीन, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन दो अणु दो परमाणु के रूप में भी रहती है, तीन परमाणुओं के रूप में भी रहती है, मतलब ऑक्सीजन के अणु दो फॉर्म में होते हैं। ये दोस्तों बारीकियां हैं, अगर आपको समझ में आ रही है तो ठीक है, लेकिन आप इस परिभाषा को जरूर समझ लीजिए। तत्व का मतलब क्या होता है कि एक ही प्रकार के जो परमाणु होते हैं ना साथ में, वो तत्व कहते हैं। जैसे शुद्ध सोना है, आप शुद्ध कोई भी चीज़ है, जैसे शुद्ध चांदी है, तो इसके अंदर इसका मतलब क्या है, उसके ही केवल तत्व है, दूसरे तत्व नहीं है। ये दोस्तों तत्व की परिभाषा थी। अब देखिए यौगिक, यौगिक किसे कहते हैं, यौगिक जिसको Compound कहते हैं। अब देखिए नाम से ही आप समझ रहे हो यौगिक, यौगिक का मतलब है योग होना, मतलब दो या दो से अधिक तत्वों के परमाणु एक निश्चित अनुपात में संयोग कर यौगिक बनाते हैं। यहाँ पर दोस्तों यौगिक और मिश्रण की परिभाषा में थोड़ा सा ही अंतर है। यौगिक में क्या होता है कि जो परमाणु होते हैं वो एक निश्चित अनुपात में जुड़ते हैं। जैसे यहाँ पे आप एग्जाम्पल देखिए, यहाँ N H three है या अमोनिया है। अमोनिया के अंदर देखिए दोस्तों एक तो नाइट्रोजन है और तीन हाइड्रोजन है, मतलब इनका अनुपात निश्चित है। ऐसे नहीं नाइट्रोजन कितने ही आ गए, हाइड्रोजन भी मन चले उतने आ गए, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है, मतलब इनका योग जरूर हो रहा है, इसीलिए इन्हें यौगिक कहते हैं। और इनका अनुपात निश्चित है कि नाइट्रोजन एक है तो हाइड्रोजन तीन है। और दोस्तों मिश्रण इसमें उल्टा होता है। मिश्रण में क्या होता है कि इसका कोई पता नहीं है, नाइट्रोजन मनचाहे जितने आए, हाइड्रोजन मनचाहे जितने आए, तो उसको ही तो कहते हैं दोस्तों मिश्रण। मिश्रण का मतलब आप समझ लीजिए एक तरह से भीड़, भीड़ में पता ही नहीं रहता कितने आदमी है, कितनी औरतें हैं, कितने बच्चे हैं। तो यौगिक और मिश्रण में दोस्तों आप अंतर समझ गए होंगे। परिभाषा देख लीजिए आप साथ में mixture की, कि दो या दो से अधिक तत्वों एवं यौगिकों को अनिश्चित मात्रा में मिलाने पर बना पदार्थ मिश्रण कहलाता है। मतलब कोई इनकी मात्रा फिक्स नहीं होती, कुछ भी मिला दो आप, तत्व कितने भी तत्व मिला दो, कितने यौगिक मिला दो, इनकी कोई फिक्स मात्रा नहीं होती है।
ध्यान रखना दोस्तों, तो उसे क्या कहते हैं, मिश्रण। अब मिश्रण में देखिए दोस्तों, मिश्रण भी दो प्रकार का होता है, एक तो समांगी मिश्रण, दूसरा विषमांगी मिश्रण। समांगी जिसे होमोजीनस मिश्रण कहते हैं, समांगी जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट है दोस्तों, इसके जो मिश्रण होगा इसमें सभी समान अंग में रहेंगे। मान लीजिए कोई हमारे चारों ओर गैस है, ठीक है, चारों ओर हमारे हवा रहती है दोस्तों गैस, जिसमें ऑक्सीजन गैस भी है, नाइट्रोजन गैस भी है, सी ओ टू भी है। इसका मतलब जो सारी है वो गैसों के फॉर्म में है। ऐसे तो नहीं ना कि नाइट्रोजन ठोस के रूप में घूम रही है पत्थर के रूप में बनकर, और ऑक्सीजन है जो पानी के रूप में घूम रही है, तो ऐसा तो नहीं है, सभी गैस की अवस्था में है। इसका मतलब सभी समान अंग के रूप में है, तो उसे कहते हैं दोस्तों समांगी मिश्रण, जैसे वायु। अब देखिए विषमांगी मिश्रण जिसे हेटेरोजीनस मिश्रण भी कहते हैं, इसमें जैसे आते हैं दोस्तों दूध, बादल, धुआं। अब देखिए बादल के अंदर, दूध के अंदर आप धुआं या इनके अंदर देखिए दोस्तों सारी गैसें नहीं होती। जैसे बादल में आप देखते हो तो बादल के अंदर पानी के कण भी होते हैं और, और उसके अंदर गैस भी होती है, तो कण भी होते हैं रेत के। तो ये दोस्तों मिले हुए होते हैं सारे सब कुछ, मतलब जो सारी अवस्थाएं हैं वो ठोस के रूप में भी, द्रव है, गैस, सभी mixture होता है एक तरह से। इसीलिए दोस्तों इसको विषमांगी मिश्रण कहते हैं। जैसे आप विषमांगी मिश्रण का दूसरा उदाहरण देख सकते हो आप, जैसे पानी है, पानी एक गिलास में पानी लेके आप छोटे बच्चे थे तो पानी लेके उसके अंदर रेत डाल देते थे, रेत मिट्टी, तो वो एक तरह से विषमांगी मिश्रण था। जैसे आपने नींबू पानी पिया होगा, नींबू पानी के अंदर जैसे नींबू, नमक और पानी तीनों को mixture कर देते हो तो आपको ऐसा लगता है कि सारे घुल मिल गए, तो ऐसा समांगी मिश्रण बन जाता है जिसके अंदर क्या होता है, अवशेष नहीं रहते। ये दोस्तों हमने आपको समझाने के लिए बताया है। तो अब आप समझ गए होंगे दोस्तों तत्व, यौगिक और मिश्रण, इनकी परिभाषाओं में क्या अंतर होता है। यौगिक दोस्तों नाम से स्पष्ट है, यौगिक का मतलब क्या होता है, योग होना, दो या दो से अधिक परमाणु का निश्चित अनुपात में योग होना। मिश्रण में क्या होता है, कोई अनुपात नहीं होता। अब दोस्तों हम अणु की परिभाषा पर आते हैं। ध्यान रखना दोस्तों, ज़्यादातर बच्चों के मन में ये कन्फ्यूजन रहता है कि अणु और यौगिक ये सेम होते हैं। अणु के अंदर भी क्या होते हैं, दो या दो से अधिक परमाणु होते हैं, और यौगिक यौगिक के अंदर भी दो या दो से अधिक परमाणु होते हैं। लेकिन दोस्तों आज हम आपको अंतर समझाने वाले हैं कि अणु में क्या होता है दोस्तों, किसी तत्व या यौगिक का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रूप में रह सकता है, उस तत्व या यौगिक के सभी गुण होते हैं, उसे अणु कहते हैं। अब देखिए दोस्तों आपको ये परिभाषा समझ में आ जाएगी। अणु में क्या होता है, किसी तत्व या यौगिक का सूक्ष्मतम कण। यहाँ पर देखिए दोस्तों यौगिक में हमने आपको बताया कि दो या दो से अलग परमाणु होते हैं, मतलब दो जो परमाणु आपस में जुड़ते हैं वो, देखिए यहाँ पे यौगिक समझिए, यौगिक का एक उदाहरण मान लीजिए मैंने बोल दिया यहाँ पे N A C L। N A C L में देखिए ये एक यौगिक है, एन ए सी एल क्या है, यौगिक है, ये एक नमक का अणु है, तो ये एन ए सी एल एक यौगिक है।
अब देखिए यहाँ पे मैंने लिख दिया O two, O two मतलब दो ऑक्सीजन के परमाणु मिले हुए हैं O two. अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अंतर समझिए आप इनमें से कि यौगिक इनमें से कौन सा है, N A C L, क्योंकि इसके अंदर दो अलग अलग परमाणु हैं, ध्यान रखना दोस्तों। और ये ऑक्सीजन क्या है, ये एक अणु है, ये एक अणु है, और ये क्या है दोस्तों, यौगिक है, ध्यान रखना। यहीं पे दोस्तों कंफ्यूजन रहती है। यौगिक का मतलब दो अलग अलग परमाणु जुड़े हैं और अणु के अंदर दोस्तों समान परमाणु भी हो सकते हैं। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर परिभाषा आप देखिए कि किसी तत्व, तत्व का मतलब क्या होते हैं दोस्तों, समान परमाणु। यौगिक का मतलब क्या है, यहाँ पे देख सकते हो आप, अलग अलग परमाणु का सूक्ष्मतम कण। अब देखिए यो दोस्तों यौगिक का सूक्ष्मतम कण क्या होता है, जैसे मान लीजिए N A C L नमक है, तो हर नमक का एक जो अणु रहेगा छोटे से छोटा वो N A C L की फॉर्म में रहेगा। तो ऐसे बहुत सारे N A C L रहेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों यौगिक का हम सूक्ष्मतम कण किसको बोलेंगे, N A C L को, ठीक है। तो यहाँ देखिए दोस्तों, किसी तत्व या यौगिक का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रूप में रह सकता है तथा उस तत्व या यौगिक के सभी गुण होते हैं उसे अणु कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने एक ऑक्सीजन तत्व का एक अणु लिया है ओ टू, और यहाँ हमने नमक का एक अणु लिया है N A C L। तो यहाँ पर जो एक N A C L का अणु है, अगर इसको आप मुंह के अंदर या जीभ का इस जीभ का स्वाद लेकर देखो तो वही खारापन अनुभव होगा जो नमक में होता है। इसका मतलब दोस्तों इसके अंदर नमक के सारे गुण विद्यमान है, जबकि इसका ये एक अणु है। और उसी तरह दोस्तों ऑक्सीजन में भी जो ऑक्सीजन तत्व है उसका सारा गुण इसी के अंदर रहेगा, ऑक्सीजन अणु के अंदर। तो दोस्तों इसे कहते हैं अणु। अब आप समझ गए होंगे दोस्तों अणु और यौगिक में क्या अंतर होता है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी तरह से समझ में आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।